Hello sir, how may I help you sir?
Hello ma'am. Ma'am actually मेरे को एक इशू था कि मैंने एक specs परचेज़ किया था तो उसके अंदर scratches आ गए हैं।
Okay, fine, okay,
तो मेरे को DrSpect से मिलना है, उसको रिजॉल्व कराइए प्लीज़।
alright sir, मैं अभी आपको DrSpect से मिलवा देती हूँ।
ठीक है ma'am.
Hello, how are you?
I am good sir.
Yeah tell me.
Sir ये scratches वगैरह के बारे में प्रॉब्लम थी मेरे को, तो उसके लिए मेरे को कुछ बताइए आप।
Yes. हाँ बिल्कुल, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने पूछा है।
जी। जी।
uh, मैं चाह भी रहा था इसके ऊपर एक वीडियो बनाऊं, बट चूंकि आप आए हैं ये प्रॉब्लम लेके, तो मैं सोच रहा हूँ आपको भी एक्सप्लेन कर देता हूँ और अपने दोस्तों को भी एक्सप्लेन कर देता हूँ।
जी।
तो फ्रेंड्स, ये हमारे एक कस्टमर हैं, he has come here for the problem of scratches. So basically scratch के बारे में बात करते हैं। लोग आते हैं, बोलते हैं, जैसे अभी भैया ने आके बोला कि आपने तो एंटी स्क्रैच लेंस दिया था, अभी scratches कैसे आ गए?
जी। <laughs>
तो आपको बिल्कुल याद है कि हम लोगों ने ये वर्ड यूज़ किया था, anti scratch.
हाँ सर, कुछ याद तो है मेरे को।
<laughs> Anyway, sorry for that, but actually हम लोग कभी एंटी स्क्रैच वर्ड यूज़ नहीं करते।
हाँ।
That is actually scratch resistant.
ji.
अच्छा देखिए, पहले क्या था, आप सब लोग glasses के लेंस यूज़ किया करते थे, कांच के lenses हुआ करते थे।
ओके। जी। जी।
तो कांच बेसिकली थोड़ा हार्ड होता है, उस पर स्क्रैच की इतनी प्रोबेबिलिटी नहीं होती, उस पर scratches आते ही नहीं थे, तो वो नॉर्मली चार पाँच साल बड़े आराम से चल जाता था।
जी सर।
अब प्लास्टिक lenses हैं, प्लास्टिक lenses सॉफ्ट होते हैं, प्लास्टिक है, मटेरियल सॉफ्ट होता है, तो यूजुअली जब आप किसी गंदे कपड़े से उनको साफ करते हो या उस पर डस्ट जम गई है तब आप उसे क्लीन करोगे बिना धोए हुए, बिना वॉश किए हुए, तो उन पर स्क्रैच आने की प्रोवेंसी बहुत ज़्यादा रहती है।
हम्म। जी। हम्म।
तो बेसिकली जो scratches की डेफिनेशन है वो ये है कि जो हम उस पर कोटिंग अप्लाई करते हैं, that is scratch resistant coating, not scratch proof coating. आपने जैसे बोला ना कि Scratch Proof coating है, ऐसा नहीं है, स्क्रैच रेजिस्टेंट कोटिंग होती है जो scratches को आने के लिए एक हद तक रोकती है, बट scratches प्लास्टिक lenses पर आते ही हैं।
जी। ओके। ठीक है।
इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आपने कौन सी ब्रांड के lenses लिए हैं, आपने कितने महंगे lenses लिए हैं। अगर आप ऐसे देखो तो प्लास्टिक lenses नॉर्मली पाँच सौ छः सौ रुपये से शुरू होकर एक सवा लाख रुपए तक जाते हैं। कुछ ब्रांड्स ऐसी हैं जो इतने महंगे lenses भी देती हैं, बट उस पर भी स्क्रैच रेजिस्टेंट कोटिंग होती है, Scratch Proof नहीं होती।
जी।
तो पहली बात तो आप ये मान लीजिए, जिस भी क्लिनिक पे आप दिखाने जा रहे हैं, जिस भी ऑप्टोमेटर से आप मिल रहे हैं, जिस भी डॉक्टर से आप मिल रहे हैं, वो कभी भी ये वर्ड यूज़ नहीं करेगा कि Scratch Proof. Scratch Proof तो कुछ है ही नहीं, हर चीज़ पे स्क्रैच आता है। स्क्रैच रेजिस्टेंट कोटिंग की जाती है ताकि उसको आप नॉर्मली कुछ समय तक विदाउट स्क्रैच आप उससे देख सको, बट यूजुअली वो स्क्रैच धीरे धीरे आना शुरू हो ही जाते हैं क्योंकि आप डेली उसको वॉश नहीं करोगे।
जी।
नॉर्मल आप कई बार क्या होता है, अपने कपड़े से क्लीन कर लिया, रूमाल निकाला उससे क्लीन कर लिया, कई बार हम अपने जो बनियान वगैरह पहने हुए हैं उससे भी क्लीन कर लेते हैं। तो यूजुअली इनकी वजह से lenses पे स्क्रैच आते हैं। कई बार हमारी आदत होती है, हमने उसको फोल्ड किया, पॉकेट में डाल दिया, अब उसमें पेपर्स भी रखे हुए हैं, कुछ कॉइन्स भी रखे हुए होते हैं, कई बार हमारा पेन भी यहीं पे लगा हुआ होता है, उसकी वजह से जब वो लगता है तो scratches आ जाते हैं। तो ये बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है कि स्क्रैच रेजिस्टेंट होता है, Scratch Proof कुछ नहीं होता, नंबर वन।
ओके।
इसमें दो चीज़ें हैं, जैसे आपका चश्मा लेंस मैंने देखा तो मैं आपको बताता हूँ इसमें दो चीज़ें।
जी।
आपने बोला कि scratches हैं इस पर, मैंने चेक किया, वाकई में उस पर scratches हैं।
जी। जी, काफ़ी हैं सर।
बिल्कुल। तो मैं यहाँ पर आपको दिखा रहा हूँ कि ये देखिए, ये वाली जो चीज़ें हैं वो scratches हैं। इस तरह की अगर आपको दिखती है picture, that is called scratches.
ji. Okay.
इसके अलावा दूसरी चीज़ होती है, उसको बोलते हैं कोटिंग पील ऑफ होना।
ओके।
ये दो चीज़ें होती हैं। आपके केस में ऐसा नहीं है, बट फिर भी मैं अपने दोस्तों की जानकारी के लिए दिखा देता हूँ कि जो आप अब देख रहे हैं वो कोटिंग पील ऑफ है।
जी।
तो scratches और कोटिंग पील ऑफ दोनों में फ़र्क हो गया। कोटिंग पील ऑफ क्या होती है, जब हम लेंस को क्लियर करने के लिए, plastic lenses actually hundred percent transparent नहीं होते, उनको ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए हम पे हमें उनको एक कोटिंग करनी पड़ती है, जिसको यूजुअली हम जानते हैं एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग के नाम से, जिसको करने के बाद लेंस 98-99% तक ट्रांसपेरेंट होता है।
जी। जी।
अगर आप वो कोटिंग नहीं कराते हो तो लेंस की ट्रांसपेरेंसी कितनी होती है, 94-95%।
ओके।
तो आपको 99% तक ट्रांसपेरेंसी लेने के लिए आपको एंटी रिफ्लेक्शन कोट कराना पड़ता है, जिस पे सबसे पहले हम scratch resistant coating करते हैं, उसके बाद फिर हम एंटी रिफ्लेक्शन कोट करते हैं।
मैंने एंटी रिफ्लेक्शन ही लिया था।
जी जी, आपने एंटी रिफ्लेक्शन बिल्कुल सही पहचाना, आपने एंटी रिफ्लेक्शन लिया था। मेरी वीडियो भी है, आप उसमें भी जाके चेक कर सकते हैं, शायद आपने उस पर देखा हो।
अच्छा, ठीक है।
जी जी, तो एंटी रिफ्लेक्शन हो गया, फिर आपको scratch resistant coating हो गई और एंटी रिफ्लेक्शन कोटिंग हो गई। तो जो कोटिंग आपने जो दूसरी पिक्चर देखी, जो पिक्चर आप अभी देख रहे हैं, उस पिक्चर में आप देखेंगे कि हल्के हल्के स्पॉट बने हुए हैं।
जी।
कोटिंग ऐसा लगेगा जैसे पॉलीथीन की लेयर उतर रही है।
अच्छा।
हाँ, तो वो coating, that is called coating peel off. Coating peel off एक कंप्लेंट होती है जो कंपनी की तरफ से या लेंस की तरफ से ही आती है, या लेंस में ही डिफॉल्ट कोई फॉल्ट होता है जिसकी वजह से वो हो जाती है। कई बार ऐसा पाया गया है। तो याद रखें दोस्तों, नॉर्मली हर कंपनी इस चीज़ की वारंटी देती है। कोई भी कोटिंग हो, six month to one year उनकी वारंटी रहती है। अगर आपको ऐसा केस जो आपके सामने अब दिख रहा है, अगर ऐसी कोई पिक्चर आपको अपने लेंस में दिखती है, तो आपने जहां से भी वो specs बनवाया है, जहां भी क्लिनिक्स पे आपने लिया है, वहां जाइए और वापस उनको कहिए कि इसमें कोटिंग की प्रॉब्लम है, तो वो रिप्लेस करके देते हैं। हमारे यहाँ तो यूजुअली ऐसा ही होता है कि अगर ये इशू आता है तो हम उसको रिप्लेस कर देते हैं, बट आपके केस में ऐसा नहीं है, वो नॉर्मल scratches हैं।
जी।
तो आप ये समझिए कि जो scratches हैं वो आपकी देख रेख पे, आपके रह कैसे आपने उसको रखा है उस पर डिपेंड करते हैं।
जी।
सपोज आपने चश्मा लिया, फोल्ड किया और ऊपर रख दिया, सुबह तक उसके ऊपर धूल जम गई और उसके बाद आपने कपड़ा, कोई भी नॉर्मल कपड़ा लिया, उससे क्लीन कर दिया, तो वो जो डस्ट पार्टिकल है उनसे उस पर स्क्रैच आ जाएगा।
जी।
हमेशा बोला जाता है स्प्रे यूज़ करिए, स्प्रे को आगे और पीछे पफ करिए, उसके बाद जो कपड़ा दिया गया है उसी कपड़े से उसको क्लीन करिए, तो scratches कम आते हैं।
जी।
आएंगे तब भी, ऐसा नहीं है कि आप हंड्रेड परसेंट उनको रोक लो, बट scratches फिर भी आएंगे।
जी। जी।
तो आप उनको काफ़ी हद तक रोक सकते हैं, प्रिवेंट कर सकते हैं। जैसे कि बोलते हैं prevention is better than cure, always it is said. तो आप इसको समझिए कि अगर हम पहले से ही उसको अच्छे से रखेंगे तो हमें उसके लिए कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि हमें अब करना क्या है।
जी।
जैसे आप आए, अब डॉक्टर साहब इसका क्या करूं, तो पहली बात तो ये समझिए, scratches आने के बाद एक पर्टिकुलर टाइम के बाद जिस पे scratches ज़्यादा आ गए तो वो lenses ख़राब हो जाते हैं, फिर कुछ कर नहीं सकते हम उन lenses का, वो हमें फेंकनी पड़ते हैं और आपको एक नया लेंस लेना पड़ता है।
जी।
लेंस की अगर मैं बात करता हूँ तो ये जो कोटिंग होती है लगभग डेढ़ से दो साल बहुत अच्छा काम करती हैं, उसके बाद धीरे धीरे आप डेली क्लीन करते हो तो कोटिंग्स भी उतर जाती हैं, तो उतना उसमें कोटिंग भी नहीं बचती, यानी कि लेंस आपका धीरे धीरे without anti reflection, without UV protection ये सारी चीज़ें उसमें आ जाती हैं, तो बहुत ज़्यादा वो अच्छा फिर काम भी नहीं करता। तो आप भी ये सोचो कि डेढ़ से दो साल चला लिया, उसके बाद अपना लेंस चेंज करा लीजिए।
जी। अच्छा जी।
आप समझ चुके होंगे कि जो scratches के इशू हैं दैट इज़ बेसिकली आपकी हैंडलिंग पे डिपेंड करता है।
जी।
ऐसा नहीं है कि लेंस में कोई प्रॉब्लम है scratches बाद में अपने आप निकल आए। जो कंप्लेंट लेंस में आएगी that is called peeling off, but scratches हमेशा आपके यूजेस पे आते हैं।
जी DrSpect, मैं बहुत अच्छे तरीके से समझ गया और मैं कोशिश करूँगा कि जो आपने वेज़ बताए हैं मतलब specs को रखने के लिए या क्लीन करने के लिए, तो मैं वैसे ही यूज़ करूँ जिससे मेरा लेंस अच्छे टाइम तक चले।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, करेक्ट। और फ्रेंड्स आपके लिए मैं फिर कहूँगा कि अभी मैं बहुत जल्दी एक वीडियो डालूंगा कि specs को हैंडल कैसे करें, क्या-क्या हमें करना चाहिए, क्या-क्या हमें नहीं करना चाहिए, उसके लिए वो मैं बहुत जल्दी आपको एक वीडियो डालने वाला हूँ, तो उसको भी ज़रूर देखिएगा। सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों, बहुत जल्दी मिलते हैं अपनी नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, अपना ध्यान रखिए।